बड़ी अफाई उड़ाय जारी है डेटेन कर लिया रेस्ट कर लिया मैं एक स्टोरी सुनाता हूँ आप लोगो 1993 की 1993 में जिस कंपनी में मैं काम करता था ना बंबई में हम लोगों ने पब्लिक इशू निकाला था 130 करोड का और हम इंडिया तुडे गए थे उस टाइम एडि टुडे ने हमारे सेड़ी जी की फोटोग्राफ उस पर डाल दी थी ठीक है मीडिया में और इसमें सब बिका हुए यह बिक चुका है यह चौता स्थम नहीं है यह चौता बंब यह चौता बंब है आज की तारिक में यह अफाएं उड़ा रहे हैं डिटेन कर लिया यह कर ल करनी है इंडियन की कि अगर मैं यहां के पुलिस टेशन में जाता हूं और बोलता हूं एक राम को पाल करके आदमी है बिहार में रहता है मुझे असके अगेंस पुलिस रिपोर्ट के लिखानी है अमरीका में यहां का पुलिस टेशन वाला क्या बोलेगा गो टू इंडिया इंडिया में आप लोगों को बोल देता हूं यूगाई आप लोगों करते हो ना और यह आपने रैट छोड़के यह ट्वीटर पे इन लोगों ने क्या किया पता है एक जीरो फॉलोवर दो फॉलोवर इनको सिरफ गालिया बखनी आती है अभी मैंने देखा बीजेवी में कोई सभा और ती वहां पर चूते जूते चपल नोगा ने बरसा दिया एक दूसरे के अना तो इनके संसकारी ऐसे इनके संसकारी ऐसे बैने जिकाना आपको जैसे प्रजा वैसा राजा कोई फरक नी पढ़ता है इसमें ठीक है ना मीडिया ट्रायल से कुछ होता है क्या है आ are you guys mad are you guys foolish what are you guys are you guys are all collected in one place the world के जिक्ते भी बेवकूफ में एक जगे आगे ठिकाने पे आगे you know if you want to challenge somebody challenge through the court like I'm going to challenge through the court through the American courts and many people are going to get sucked into it many people these blogs and everything they're going to feel the heat man because truth truth will win सकते है परिशान हो सकता है पराजित नहीं हो सकता है बहुत महान आदमी ने बोल दिया था लिक है लिए आज की तारिक में इंडिया क्या है मैंने ना तो वहां कोई नेतागिरी करनी है ना मैंने कोई मेरा बिसनेस है कुछ नहीं है just my country what are we going to do is we are doing it for our own country that's it and these anti-national यहे डरते हैं अब सत्य से इनको सत्य क्योंकि इननों ने तो कभी दिखाना नहीं है यह तो बिके होए सब के सब ना कोई पांच करूर रूपे में कोई दस करूर रूपे में कोई कॉलम बिख जाते आप बताईए मुझे कौन से अख़बार का नाम बताईए किसमें क्या चपव आपको अरे जो आदमी मरता नहीं है उसकी अंतेश्टी छपताते थे लोग यह भी है क्या कि बर ऐसी ऐसी कहानिया है और इससे मुझे कोई फरक नहीं पड़ता है देखो बच्चों एक बास ना तो में गालिया सुनने की बहुत शमता है हम लोगो क्योंकि हम कभी साथ के लिए बोलते हैं ना कोई नेता के लिए बोलते हैं मैंने तो नहीं बोला खुद अपने मुझ से किसी भी नेता के लिए किसी प्रदा क्योंकि मेरे संसकार मुझे अलाओ निकरते यह आपके जो राजनितिक संसकार जो दिये हो है ना इस यह आप भूल चुके हो और यह आपको आयान है और अपने माबाब के संसकार आप भूल चुके हो यह फ़जी आइडिया बनाना यह सब करना मेरे को गालिया देना ट्वीटर पर आप लोग गर्थ में चलेगा और मुझे तो बड़े एक बहुत ही इसके अंदर जिसको कहते है ना शॉकिंग है कि आज की तारिक में हिंदुस्तान का युवा कर क्या रहा है और मुझे डाउट है सर यह युवा ही युवा ही अपनी कबर खोद रहा है कोई नहीं खोद रहा क मैंन खोद रहा है और मुझे सर युवा है। युवाज जुवा युवास पृट प्यूव जिस्तम पर जिस्तम रूण सथ युवाशन स स्टम इनवा युवालिप कर देनेभंवें सब्स्तित अलियुरून जालीषट कर दे इस पुवाव युवां लूवें से सिस्तम अन डिपी लगाने से आप शहीदे आजम अश्पाकुला घाल साब की डीपी लगाने से आप अश्फाकुला घाल अगर उनके दो परसेट भी आम काम करतें ना उनोंगे दो परतिशत भी तो आप कुछ बोल सकते हैं देश के लिए किया किसी को जूटा साबित कर देना यह करना इससे कुछ नहीं होता और इंडिया टुड़े वाले जंसत्ता वाले और तुम फ्रॉड हो या मैं यह बैठा हूं कौन सा डीटेन हो गया यह बैठा मेरे ऑफिस के अंदर मेरा ऑफिस में बैठा हूं ढाही जार स् होता नहीं है और एक और बात आप लोगों सुझाब देता हूं भाई कि अपना लेवल जानिए कि आपका लेवल क्या है ठीक है ना आ ऐसी गाड़ी बनाके देंगे आप लोग को गाड़ी तया टायर तयार पेट्रोल भरावाट चा भी आप लोगों देदेगे उसके बाद आप लोग चलाना हमें तो कोई इंडिया में आरा नहीं हमें कोई राजनीती में नहीं हम कोई नेता नहीं है आपके हम बना भी नहीं चाते हैं इसी प्रजा के नेता साब बात है पर अच्छे लोग लेके आएंगे आप लोग के सामने और एक तपस्या है यह तपस्या होती सबसे आगे बोलने का और आज की तारिक में मैं तो बहुत-बहुत शुकर गुजारूं कि आप लोगों ने एकर 500 करोड रुपे भी खर्च करता हमसे नहीं हो पाता आप लोगों को उसके लिए तो बहुत-बहुत धन्यवाद और जो लोग आज 10,000 रुपे मैंना दे दिया जाएगा आप लोग अपना इन बॉक्स में अपना बैंक काउंट नंबर वह सब भेज दीजिए 10,000 रुपे मैंना अब कर देगा जो भी एकडी खिलाफ एक साथ के लिए बोलेगा आपको प्रचार के लिए बहुत-बहुत शूक्री तो गिरफ्टार गुए अभी बाई बनाओ अभी बाई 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 को इतना बड़ा मत बनाओ भारी पड़ जाएगा आपकी सियासत पर बोलते हैं फौजी का खून है फौजी का खून बोला था यह जो ट्वीटर पर गाली गलोच करते है तुम्हारे संसकार दिखा रहे हैं कि तुम्हारे संसकार कि ते पिट चुके है तुम्हारे माबाप ने जो तुम्हारे शिक्षकों ने जो सब फेल हो चुके आज की तारिक में और वहारे मिलोलो लोखें फिरन है तुम्हारी थीडरले थीडर लेवारे लीघ। आँगा इंडीया था हए आश्टिवकों पामें फौटी नो ख्ट आए टूम्हारे दिख नोह का बसूंहारे हॉलन है तुम्हारे डर्फ़टे बात्वत इस आच्मट बात्तवां ने यही यहां पुलिस वाला आता है तो वी टेल टॉक to my lawyer, finish. यह फंडमेंटल राइट है अमेरिका में, we are covered by our fundamental rights and all the social activists are covered by the US government and you know the power of US government and I'll show you in some time कुछ टाइम में आप लोगों को शो करूंगा कि US government की अमशी की क्या पावर है India Today और जन सत्ता और जितने भी ब्लोग्स वालों ने लिखा है ना I'm coming after you if I can get after them I'm coming to get you also I'm not going to leave you because you people are making false propaganda false theories in which you don't have any right to do it you are not the investigating agencies you are not the court, you are not the judge you are nothing, you are a piece of shit which runs on funds, political funds and crony capitalist fund that's all you are we are coming to get you MKT Zindabad, Bharat Mata Zindabad and Jay Hind यह लड़ाई अभी तो शुरू हुई है अब आगे आगे देखो होता है Thank you so much पहले तो सब सब इनों को कहते है न हर कोई विकाव नहीं होता थोड़ा जोड़ से बुलना सेजीद भाई वहां पर वैसे विकाव सुनते हुए हम तो विकाव नहीं है हम तो विकाव नहीं है आज सुबह करीब आड़ बजे मेरे घर पे एक बंदा आया लोग उसे हवाला वाला कहते है आंगड़िया वाला कहते है वो आके मेरे हाथ में कैश की एक थैली थमा गया कुछ देर बाद एक अन्नोन नंबर से मुझे कॉल आया कहने लगा कि आप कोई खुलासा नहीं और इस वान उफ दी इंस्टॉल्मेंट्स मुव बंद रखने के लिए यू कहो कि सच को दबाने के लिए अब आप लोग सोचें सच को दबाने के लिए हमारा मुव बंद करने के लिए हमें खरीदने के लिए आप का खून चूसा हुआ प्ैसा गरीबों का खूं चूसा हुआ पैसा भारत वासीओं का पैसा, ये लोग यहां पे भीज रहे हैं ताके हम अपना जबान बंद रखें अपना काम बंद रखें ये नहीं हो सकता ये नहीं हो सकता ये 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 पैसा ये डॉलरों में पैसा बेजा गया है भाई ये सब डॉलर है एक करोड उपिया बेजा है इन लोगों ने मुबंद करने के लिए एक सेंपल भेजा है कि देखते हैं ये लोग पैसा खाते हैं नहीं खाते हैं ये एक करोड उपिया है एक लाग चालिस अजार डॉलर है ये ये देख लीजे ये कैश इन लोगों ने भेजा है आंगडिया के थुरू कि हम लोग बिक जाएं हमने हजार वाला पैदा नहीं हुआ है हमें खरीदने की कोशिश ना करें ये आप लोगों का पैसा है भाई ये आप लोगों का पैसा है ये किसानों का पैसा है ये जवानों का पैसा है जो इस तरह आप लोगों का पैसा लूट के ये लोग हम लोगों को खरीदने की कोशिश कर रहें और हम जैसे तो किते लोगों खरीजने की कोशिश भी करी होगी और किते लोग बिके भी होंगे ये आपके सामने हैं, ये सब । ये सारे डॉलर हैं, एक लाघ चालिस जा डॉलर मेरे तो हाथ ने भी नहीं आते, ये देख लो ये सारे डॉलर है, ठीक है भाई ये 1.40,000,000 डौलर ये 1.40,000,000 डौलर ये 1.40,000,000 डौलर है करीबन 1.0 credit d per hospitality होता है ये हम लोग को try कर रहे हैं खरीधने के लिए इनको बता दो इनको बता दो MKD को खरीधना तो भौछ दूर की बात उफर ही मत करना और अब इस पैसे का क्या करेंगे यही बताएंगे सेद भाई, यह देखिए, यह पैसा ना मेरा है, ना यह नेताओं का है, यह पैसा उन देश वासियों का है, जो टैक्स भर के यह देश की सरकार चला रहे हैं, यह पैसा में जो पुलवामा में शहीद हुए, जवान है, उन लोगों की फैमिली को भेज रहा क्योंकि यह पैसे के वो बड़े हगदार हैं, मुझे शर्म आ रही है, यह कहने के लिए, कि हमारे देश में नेता किसी को भी खरीच सकते हैं, पैसे से कोई भी बिक जाता है, और लोग बिक रहे हैं, आफर तो तीन सो, साड़े तीन सो करोड की आई है, अगर वो पैसा आता है, तो मैं वो पैसा भी देश के जवानों में, किसानों में, जो जरूरत मन्द है, उन्हीं में बाढ़ दूँगा, यह एक करोड रुपिया, जित्ते भी आज की तारिक में CRPF के जवान हैं, उनको दे दिया जाएगा, MKD की तरफ से, एक हफते के अंदर अंदर, दस दिन क के अंदर अंदर, यह उन 40 फैमिलियों को एक करोड रुपे हम बाढ़ देंगे, और हमें खरीदने की कोशिश मत करना, कभी मत करना, बहुत बड़ी गलती कर रहे हो, आप लोग, हम दुबारा दुबारा बोल रहे हैं, चुनाब कराते हो, एक एक लाग करोड रुपे का, ज य buds बंदा बैठा है, यह नहीं विके गा, और क्यों विकेंगा है, बताईए, आप बताईए, एमान की बात क्या होती है, बड़ी इमान की बात करते हैं, इमान नहीं मुस्लमनों में, बताईए क्या बात है। हमारा दीन हमारा मथहब ये ये चीज़ की अजादत नहीं देता कि हम अपने इमान को बेचें चंद पैसों के लिए यहां पे नंगा आया था इनसान नंगा चला जाएगा मुझे मेरी हकीखत मालूम है मेरे बाप ने कहा था कि हमारी हकीखत क्या है गंदी मिट्टी नुत्फ़ा नुत्फ़े से बना हुआ तो मैं ये पैसा लेके नहीं जा सकता ना मैं ये पैसा हाद मीं नहीं लगाँगा इन लोगों को सोचना चाहिए एक मुसल्मान बिखने वालों में से नहीं है अपने हुब्बे वत्न हमारे लिए बहुत जादा माइने रखती है और ये लोग सिर्फ और सिर्फ आप लोगों को लूटना जानते हैं और देश की जंता इतनी बेवखूफ है कि वो लूट रह लगी है इसमें शुजा भाई बात ये है कि उनको लूटना आता है और इनको लूटना आता है अरे कैसे बेवखूफ लोग हैं अभी बाई हजार रुपए में अपना वोट बेच देते हैं और पांस साल तक खुद लूटते हैं ये एक करोर रुपया मेरे किसानों का है मेर पर घजो गे ना साथे 300 क्रोह लुप्र का उफर आये इसका प्रूफ है साथे 300 क्रोब का उफर है और अगर दे दिया न वह साथे 300 क्रोह भी ऐसी बाठ देंगे देश में भईया उपर वाले ने भगवान ने इश्वन ने इत्ता दिया है कि हमें जरुवत नहीं है अब अब यह सिर्फ जिन्दगी देश के लिए अब ठीक है मैंनत का खाते हैं कोई खरीदने के उकात नहीं किसी की आज तक पैदा नहीं हुआ यह करोड रुपिया आप लोगों का है भाई आप लोगों को बापिस बेज रहे हैं अगर आप लोगा किसी और का कुछ रिकमेंटेशन हो तो अलग बात है अगर एमकेडी परिवार हमने जो सोचा है हमारा परिवार एक परिवार है और एक ही भाशा में बोलेगा परिवार में डिसकर्श होगा हमारा हमने जो प्रपोजल दिया है वो प्रपोजल यह है कि जो CRPF के जवान, 40 जवान जो शहीद होएं, उनके परिवार में पैसा बाट दिया जाए, अगर 40 परिवार हैं, तो एक परिवार के हद्ते में 2,50,000 रुपे आते हैं और वो MKD परिवार दे देगा, ये रहे 2,50,000 रुपे 40 परिवारों के लिए, ठीक है, हमें पैसा मत भेजना, लास्ट और आखरी वार्निंग है आप लोगों को, नहीं तो वो पैसा बापिस भेज देंगे इंडिया, तो लगा ना GST उस पर फिर, क्या GST, क्या income tax, अभी भाई, ये लोग देश को लूट रहे हैं, देश लूट रहे हैं, बेवखूफों की हद नहीं है, देश लूट रहे हैं, ये लोग हजार हजार में अपने आपको बेज देते हैं, हजार रुपे में एक वोट खरीदा जाता है, हजार रुपे में वो पैसे लेंगे, लॉयर हो जाएंगे, इमानदार, क्या ओ भाजपा, ओ कॉंग्रेस, मज बेचो अपने आपको यार, बिरियानी पे, पववे पे, ठीक है, लैप्टोप पे, साइकल पे, मज बेचो, 400 हमारे बंदे आ जाएंगे न, तो इन लोग को खरीद के पटक देंगे, सब अपन मिलके पूरा देश, औकात नहीं है इन लोग की,